Hello everyone, welcome to Magnet Brains. Myself Prateek Karn स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel magnet brains पर, जहां पर आपको मिलता है क्वालिटी कंटेंट, क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल बाकायदा फ्री ऑफ कॉस्ट। केजी से लेकर के क्लास 12 तक का पूरा एजुकेशन सब आपको मिल जाएगा डिटेल्ड वीडियो फॉर्मेट में। और अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आप जानते हैं क्या करना है आपको। Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल भी है, जा करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एकदम याद से, एकदम याद से ना नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना। इससे होता क्या है ना कि जैसे हिंदी मीडियम के चैनल पर कोई भी वीडियो अपलोड होगा, चाहे वो रिकॉर्डिंग हो, कोई लाइव क्लास हो, कोई लाइव अपडेट हो, तो उसकी जानकारियां, उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएंगी। आप किसी भी कंडीशन में कुछ भी मिस आउट नहीं करेंगे। बस एक बात का आप खास ख्याल रखें कि हिंदी मीडियम के चैनल पर क्लास 6 से क्लास 12 तक का पूरा कंटेंट अवेलेबल है। कौन-कौन से स्टेट बोर्ड है सर? एमपी बोर्ड है, बिहार बोर्ड है, यूपी बोर्ड है, राजस्थान बोर्ड है और दिल्ली बोर्ड है। और अगर आपको E-Notes या ई बुक्स चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी आपको, जा करके आप चेकआउट करें, वहां से आप E-Notes और ई बुक्स भी अवेल कर सकते हैं। ठीक है, तो चलें अब जरा कहानी को शुरुआत देंगे। Class 11 physics chapter 8 mechanical properties of solids के अंदर हम ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आखिरी आखिरी के लेक्चर्स पे आ चुके हैं प्लेलिस्ट के अंदर। Elastic potential energy and Poisson's ratio, दो तरह की चीजें हैं जो कि हमें इस वीडियो के अंदर पढ़ना है। बेसिकली तीन तरह की चीजें पढ़नी है, ठीक है। एक तो हमको पढ़ना है elastic potential energy, उसके बाद हम पढ़ेंगे elastic potential energy डेंसिटी, और उसके बाद फिर हम पढ़ेंगे आखिरी में क्या, poissons ratio, और कुछ बहुत ही शानदार, बहुत ही एक तरफा छपे हुए सवाल जो है वो आपसे सॉल्व करवाए जाएंगे। ठीक है, तो आप रेडी हैं? तो चलिए बिना समय लगाए आपको लेकर के आते हैं इसके पहले बेसिक आइडिया की स्लाइड के ऊपर। ठीक है, अच्छा, बेसिक आइडिया को पढ़ने से पहले ना जरा एक बात का आप खास तौर से ध्यान रखें कि, अ, potential energy जो है ना वो ऐसा नहीं कि हमने आज पहली बार सुना है। ठीक है, potential energy हम लोग पहले भी सुन चुके हैं। अब होता क्या है ना, किसी भी सिस्टम पे आप जो भी वर्क करते हो वो वर्क जो आपने किया है सिस्टम के अंदर वो उस सिस्टम के अंदर स्टोर हो जाता है उसकी energy के फॉर्म में, and that is basically called as the potential energy. ठीक है, अच्छा, अगर किसी सिस्टम का, किसी बॉडी का आपने कॉन्फ़िगरेशन चेंज कर दिया, उसका शेप चेंज कर दिया, उसका पोजीशन चेंज कर दिया, तो वो कॉन्फ़िगरेशन चेंज करने में, शेप चेंज करने में, पोजीशन चेंज करने में आपको कुछ ना कुछ तो वर्क करना पड़ गया था। ठीक है, अब वही वर्क जो आपने करा है वही वर्क तो स्टोर हो गया है बॉडी के अंदर उसकी energy के फॉर्म में। क्या आप लोग को ये वाली बात समझ में आ रही है सर? सुप्रीम तरह से समझ में आ रही है। ठीक है, तो जरा गौर करेंगे कि work done on the body, <clears throat> जरा गौर करेंगे, work done on the body, work done on the body gets stored inside the body, gets stored inside the body.
Work done on the body gets stored inside the body in the form of its potential energy. ठीक है, आइए आपको ये वाली बात समझ में, सिस्टम पे आपने जो भी वर्क करा है वही वर्क सिस्टम के अंदर स्टोर हो जाता है उसके energy के फॉर्म में, और इसी पर बेस्ड ना work energy, uh, work energy and power chapter के अंदर एक थ्योरम आया था which was work energy theorem. उसमें ये तो कहा गया था कि सिस्टम पे आप जो भी वर्क करते हैं ना that is basically equal to change in the kinetic energy. ठीक है, मतलब कहीं ना कहीं जो वर्क करा गया है वो energy में ही ट्रांसफॉर्म हो रहा है। क्या आप लोग को ये वाली बात समझ में आ रही है? पक्का। अब जरा गौर करना कि हम ये वर्क और energy के रिलेशन के पीछे क्यों पड़े हुए हैं, because हमें इवेंचुअली यहां पे क्या निकालना है सर, हमें निकालना है Elastic Potential Energy. मतलब है तो energy ही ना, और energy अगर निकालना है तो आप पहले समझ जाइए सिस्टम पे वर्क करोगे तो वही वर्क स्टोर हो जाता है सिस्टम के अंदर उसके energy के फॉर्म में। ठीक है, तो आपको बेसिकली अगर energy निकाले तो आप वर्क निकाल दीजिएगा। ठीक है, आया आपको समझ। जैसा मान लीजिए कि <clears throat> एक रबर बैंड है, ठीक है, अभी वो अपने इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन में, तो उसके ऊपर कोई वर्क करके नहीं रखा है, इसके पास कोई energy भी नहीं है। ठीक है, अब अगर मैं इसको स्ट्रेच करने में कुछ वर्क करता हूं, मेरी बात सुनना ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, एक रबर बैंड को स्ट्रेच करने में मैंने जो वर्क करा वो वर्क इस रबर बैंड के अंदर स्टोर हो चुका है इसकी energy के फॉर्म में। अब हम जानते हैं कि अगर मैंने इस रबर बैंड को छोड़ा तो वो चिपकेगी बहुत तेज, इसका मतलब क्या कि वो रबर बैंड जो है वो मूव कर जाएगी। अब रबर बैंड क्यों मूव कर रही है? क्योंकि उसके पास energy है। रबर बैंड के पास energy कहां से आई? क्योंकि यार सिस्टम पे पहले आपने वर्क करा था, रबर बैंड को स्ट्रेच करने में आपने वर्क करा था, वही वर्क रबर बैंड के अंदर स्टोर हो गया था उसकी energy के फॉर्म में। <clears throat> क्या आप लोगों के दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर है? पक्का क्लियर है? तो सिस्टम के पास कितनी potential energy है वो निकालने के लिए आपको बस ये निकालना है कि उसमें कितना वर्क करा गया है। या तो मैंने स्ट्रेच करा होगा तो स्ट्रेच करने में कुछ वर्क करा गया होगा तो वो बन जाएगा स्ट्रेच स्प्रिंग की potential energy. या तो मैंने किसी स्प्रिंग को कंप्रेस कर दिया होगा तो कंप्रेस करने में कुछ वर्क हो गया होगा, और ये जो मैंने वर्क करा होगा ये इसके अंदर स्टोर हो जाएगा in the form of potential energy of this particular compressed spring. ठीक है, तो ये वाला फंडा दिमाग में बैठ रहा है कि अगर आपको energy निकालनी है तो आपको वर्क तो निकालना पड़ेगा, बोलो हाँ कि ना। तो पहले काम करो, इसका स्क्रीनशॉट लो, उसके बाद फिर अपन कहानी में आगे बढ़ते हैं। जल्दी करना प्लीज। ठीक है भाई, आगे पूरी बात समझ में। तो work done on the body get stored inside the body in the form of its potential energy, in the form of its potential energy, in the form of its potential energy. मेरे ख्याल से आप लोगों के दिमाग में ये वाला फंडा शानदार जानदार तरह से बैठ चुका होगा। ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप लोग को पक्का यहां तक का फंडा पूरा क्लियर हो चुका है। यस सर, यहां तक का फंडा जो है वो पूरा क्लियर हो चुका है। ठीक है, चलो अब उसके बाद क्या लिखा है यहाँ पे, when a wire is stretched some work is done against the internal restoring forces. अब जरा मेरी बात को सुनते हुए चलना अच्छे से। अपन ने अब तक क्या बात करी है, <coughs> माफ कीजिए, अगर आपको निकालना है potential energy तो आपको वर्क तो करना पड़ेगा, इस बात को समझना पड़ेगा। ठीक है, अब जरा गौर करो क्या लिखा हुआ है इसके अंदर। When a wire is stretched, अगर हम किसी वायर को अगर हम किसी वायर को स्ट्रेच कर देते हैं तो उसको स्ट्रेच करने में कुछ वर्क तो लग गया, तो some work is done against the internal restoring forces, ठीक है। वायर को स्ट्रेच कर रहे थे तो उसके जो इंटरनल रिस्टोरिंग फोर्सेस हैं उन इंटरनल रिस्टोरिंग फोर्सेस के अगेंस्ट जाकर के हम इस वायर को स्ट्रेच कर पाए, तो हमने कुछ ना कुछ तो वर्क करा है, ठीक है। <coughs> सॉरी, अगर सिस्टम पे आपको कुछ वर्क करना पड़ा तो वही उसके अंदर स्टोर होगा उसके energy के फॉर्म में। तो हमें वर्क करना पड़ा against the restoring forces acting between the particles of the wire, सही बात है। अब क्या होता है जरा गौर करना, दिस वर्क डन, ये जो आपने वर्क करा है ना, this work done appears as the elastic potential energy in the wire. System पे आपने जो वर्क करा है ना, यही सिस्टम के अंदर बन जाता है इसकी elastic potential energy के फॉर्म में, ठीक है। चलो <clears throat> अब जरा ध्यान देना अच्छे से इस पे क्या लिखा हुआ है। Consider a wire of length L and area of cross section A, ठीक है। एक वायर मान लेते हैं जिसका लेंथ अपने पास कितना है, एल के बराबर है, इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना है, area of cross section sir A के बराबर है, ठीक है। अब क्या होता है ना कि अगर अपने दिमाग में ये वाली बात बैठी गई है कि आपको सिस्टम पे कुछ वर्क करना पड़ेगा तब जाकर के उसके अंदर energy स्टोर होगी, तो आप वर्क करने के लिए क्या करोगे, आप उसको कंप्रेस करोगे या तो आप उसको स्ट्रेच करोगे। तो let's suppose कि अपन इस वायर को ना चलो स्ट्रेच ही कर लेते हैं, ठीक है। तो जब स्ट्रेच करोगे तो कुछ फोर्स तो अप्लाई करना पड़ेगा। तो अभी अपना बेसिक फंडा क्या है, अपना दिमाग अभी इस बात पर अटका होना चाहिए कि हमें अभी समझ में आ गया है कि सिस्टम पे आप जो वर्क करोगे वही सिस्टम के अंदर स्टोर हो जाता है उसके energy के फॉर्म में। अगर आप रबर बैंड को खींचने में कुछ वर्क करोगे तो जो आपने वर्क करा है वो वर्क उसमें स्टोर हो जाएगा उसकी energy के फॉर्म में, which is basically called as the elastic potential energy. क्या बोलेंगे उसको अपन सर? <clears throat> Elastic potential energy. अब जरा गौर करना, consider a wire of length L, area of cross section A. अब जो हमने फोर्स अप्लाई करा है, F be the stretching force applied on the wire, और वहां पे जब अपन ने स्ट्रेचिंग फोर्स एफ का अप्लाई करा ना, तो वायर में जो एक्सटेंशन प्रोड्यूस हो रहा है वो एक्सटेंशन था मान लेते हैं डेल्टा एल के अमाउंट का, ठीक है। And delta L be the extension या increase in the length of the wire, ठीक है। अब देख क्या होता है, इनिशियली क्या होता है, <clears throat> initially the internal restoring force was zero. Initially अपन मान लेते हैं कि इसके अंदर कोई इंटरनल रिस्टोरिंग फोर्स था ही नहीं, because यार रिस्टोरिंग फोर्स काम करना तब शुरू करता है जब आप कभी किसी बॉडी को डिफॉर्म करते हो, ठीक है। तो पहले आपको बॉडी को डिफॉर्म करना पड़ता है, अगर आपने बॉडी को डिफॉर्म करने का ट्राई नहीं करा तो उसके अंदर रिस्टोरिंग फोर्स काम नहीं करेगा। आया समझ में? It's just like friction and the applied force. अगर अप्लाइड फोर्स नहीं होगा तो फ्रिक्शन भी नहीं होगा। आया समझ? ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि जब तक आप बॉडी को डिफॉर्म नहीं करोगे तब तक बॉडी के अंदर वो कैपेसिटी डेवलप नहीं होगी अपने शेप को रिस्टोर करने का, और जब तक बॉडी के अंदर वो कैपेसिटी डेवलप नहीं होगी अपने शेप को रिस्टोर करने का, तब तक उसके अंदर रिस्टोरिंग फोर्स भी काम करना शुरू नहीं होगा। आगे पूरी बात समझ में? यस सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर अच्छे से हो चुका है, ठीक है। तो अब क्या होता है ना कि जैसे आपने बॉडी को डिफॉर्म करा तो उसके अंदर इंटरनल रिस्टोरिंग फोर्स ने काम करना कर दिया शुरू, ठीक है। तो इनिशियली आपने वायर को छेड़ा ही नहीं है, रबर बैंड मान ले, वायर मान ले, कुछ भी मान ले, तो इनिशियली आपने वायर को बिल्कुल नहीं छेड़ा तो उसके अंदर कोई डिफॉर्मिंग फोर्स नहीं है, जिस कारणवश <clears throat> उसके अंदर कोई रिस्टोरिंग फोर्स भी नहीं है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, but when length is increase by delta L, अगर हम लेंथ को इंक्रीज कर देंगे बाय डेल्टा एल, अगर हम लेंथ को इंक्रीज कर देंगे बाय डेल्टा एल के अमाउंट से अगर लेंथ को इंक्रीज कर देंगे, then the internal force increases from zero to F, ठीक है। अगर हमने फोर्स को, अगर हमने यहाँ पे जो लेंथ है ना उसको इंक्रीज कर दिया डेल्टा एल के अमाउंट से, तो मतलब कुछ ना कुछ फोर्स तो अप्लाई करा होगा। Initially the applied force was just zero, initially हमने कोई भी फोर्स अप्लाई नहीं करा था, उसके बाद जो हमने फोर्स अप्लाई करा वो कर दिया एफ के अमाउंट का, ठीक है। <coughs> माफ कीजिए, increases from zero to F, ठीक है। तो F is the applied force, deforming force, ठीक है। दस एवरेज इंटरनल फोर्स कितना होता है, जरा गौर करना है इसके ऊपर। पहले था जीरो, उसके बाद हो गया एफ, पहले तो फोर्स जीरो था, उसके बाद हो गया एफ, तो एवरेज कितना हो जाएगा, एवरेज हो जाएगा zero plus F by two, मतलब एफ बाई टू। बोलो कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। तो this is the average force, this is the average force. तो मैं चाहूँगा कि पहले आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, उसके बाद फिर आपके लिए पूरा डेरिवेशन जो है ना वो शानदार तरह से अभी शुरुआत देता हूँ, ठीक है। ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया है, यस सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो चुका है, ठीक है। तो यही चीजें थी जो कि अपन लोगों ने अब तक नोट डाउन कर ली थी, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है कि सीधे फॉर्मूला आता है Elastic Potential Energy का और Elastic Potential Energy डेंसिटी का। अब मैं दोनों चीजें आपके लिए क्लियर करता हूँ। चलो तो अब शुरुआत देते हैं अपन यहाँ पे। तो डाल देना हेडिंग, पहले पढ़ने वाले हैं अपन Elastic Potential Energy. पहले डाल देना हेडिंग, पहले अपन क्या पढ़ने वाले हैं sir, elastic potential energy, elastic potential energy जिसको हम करते हैं किससे रिप्रेजेंट सर, जिसको हम करते हैं सर you से रिप्रेजेंट, ठीक है। Elastic Potential Energy को हम लोग करते हैं किससे रिप्रेजेंट सर, you से रिप्रेजेंट करते हैं, बड़े वाले यू से, ठीक है। अब जरा ध्यान देना, ऐसा मान लेते हैं एक वायर है, वो वायर में ना अभी कोई स्ट्रेच नहीं है, ठीक है। तो इनिशियली वायर था ना वो अपने इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन में था, ठीक है। अब मैंने उस पर फोर्स अप्लाई करा एफ का, तो वायर में आ गया एक्सटेंशन डेल्टा एल के अमाउंट का, ठीक है। तो अपन लिख देते हैं कि let's suppose initially the wire was in its initial configuration, was in its original configuration, ठीक है। Initially the wire was in its original configuration. हमने ऐसा मान लिया है कि initially the wire was in its <clears throat> original configuration. बोलो कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर है, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है, नाउ अ फोर्स, एक फोर्स काम करेगा, तो now a force of F acts on the wire.
Now a force of F acts on the wire, और इस फोर्स ने वायर के अंदर एक्सटेंशन प्रोड्यूस कर दिया डेल्टा एल के अमाउंट का, ठीक है। Now a force of X F acts on the wire and produces an extension, and produces an extension, and produces an extension of amount delta L in the wire and produces an extension of amount delta L in the wire. क्या आप लोग को बात समझ में आ गई? ठीक है, पक्का। इनिशियली कितना फोर्स था सर? जीरो के बराबर, ठीक है, और फाइनली कितना फोर्स हो गया सर? एफ के बराबर। लिख लें अपन इसको? यस सर, बिल्कुल लिख लेते। तो इनिशियल फोर्स कितना है? जीरो। इनिशियल फोर्स कितना है सर? जीरो। और उसके बाद फाइनल फोर्स कितना है सर? <clears throat> इनिशियल फोर्स जीरो है, फाइनल फोर्स कितना है सर? एफ के बराबर है। तो यहां पर जो एवरेज फोर्स लगाया गया है ना वो कितना हो जाएगा? Zero plus F by two, ठीक है। इसका जरा पूरा एक बार डायग्राम अपने दिमाग में सही से बिठा लो। ये फिक्स सीलिंग मान लेते हैं अपन, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है। और ये अपने पास मान लेते हैं एक रॉड थी। अब इस रॉड की जो लेंथ थी ना, इसकी लेंथ को अपन मान लेते हैं चलो एल के बराबर, ठीक है। तो <clears throat> अब क्या होने वाला है जरा गौर करना। ये रॉड था, इसका जो लेंथ था इवेंचुअली इसका लेंथ था चलो एल के बराबर है, ठीक है। यहां से यहां तक की जो दूरी है भाई वो मान लेते हैं अपन एल के बराबर है, ठीक है। अब अपन ने इस पे फोर्स लगा दिया चलो नीचे की तरफ, ठीक है। तो जैसे हमने इस पर एक फोर्स लगा दिया है नीचे की तरफ, तो ये जो वायर था ना, ये वायर खिंच जाएगा नीचे की तरफ, ठीक है। <clears throat> ये वायर जरा सा खिंच जाएगा नीचे की तरफ, ये वायर जरा सा खिंच जाएगा नीचे की तरफ, और फिर क्या हो जाएगा इसके अंदर एक्सटेंशन सर, डेल्टा एल का आ जाएगा इसके अंदर क्या एक्सटेंशन, ठीक है। इसके अंदर जो एक्सटेंशन आ जाएगा ना सर, वो आ जाएगा डेल्टा एल के अमाउंट का। <clears throat> Initial length was L, extension was delta L. बोलो कोई दिक्कत तो नहीं है। अब हमें बस एक काम करना है, हमें वर्क निकालना है, ठीक है। Because system पे मैं जो वर्क करूंगा वही वर्क उसके अंदर स्टोर हो जाएगा उसकी energy के फॉर्म में, which is basically the elastic potential energy of this, this particular wire, ठीक है। चलो शुरुआत देते हैं इसको। एक काम करो, पहले इसका स्क्रीनशॉट लेना, उसके बाद फिर मैं आपको डेरिवेशन में आगे की तरफ लेकर के चलता हूं। क्या आप लोग को दिमाग में यहां तक का फंडा पूरा क्लियर हो गया? यस सर, यहां तक का फंडा पूरा क्लियर हो चुका है, ठीक है। चलो अब जरा ध्यान देना, what is the average force applied, what is the average force applied, What is the average force applied? तो एवरेज फोर्स की जहां तक बात है ना, तो आप जरा समझते हुए चलेगा। इनिशियली आपने कुछ भी फोर्स अप्लाई नहीं करा, फाइनली आपने एफ का फोर्स अप्लाई कर दिया, आपको इसका एवरेज लेना है तो zero plus F by two करना पड़ेगा। मतलब ये सिंपल तौर पे <clears throat> अपने पास में क्या हो जाएगा, एफ बाई टू हो जाएगा। ये सिंपल तौर पे अपने पास कितना हो जाएगा सर, एफ बाई टू हो जाएगा, ठीक है। मेरे ख्याल से आप लोग के दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो चुका है, ये सब पूरा क्लियर हो चुका है, ठीक है। अब जरा अच्छे से गौर करते हुए चलेगा। What is the extension produced in the wire? Extension is delta L के बराबर, ठीक है। What is the extension produced in the wire? What is the extension produced in the wire? What is the extension produced in the wire? तो extension produced is sir delta L के बराबर, ठीक है। Now what is the work done to do this extension, ठीक है। आ जाओ भैया इसके ऊपर, work done on the wire, इस वायर पे कितना वर्क करना पड़ा, तो जो भी वर्क आपने करा ना इसके ऊपर वो उसमें स्टोर हो जाएगा उसके energy के फॉर्म में, ठीक है। तो work done on the wire is equals to elastic potential energy. System पे आपने जो भी वर्क करा this is equals to the elastic potential energy of the wire. मेरे ख्याल से आप लोगों के दिमाग में ये वाला फंडा बहुत ही शानदार तरह से क्लियर हो चुका होगा। चलिए सर, तो work done W is equals to elastic potential energy बोले तो यू, बोलो हाँ कि ना। तो sir U is equals to W तो हो ही चुका है। यार ये वर्क का बेसिक फॉर्मूला क्या होता है? <clears throat> सर वर्क का तो फॉर्मूला होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। हम कौन सा फोर्स लेंगे सर? एवरेज फोर्स लेंगे सर। कौन सा फोर्स लेंगे सर? हम लेंगे इस दफा एवरेज फोर्स, ठीक है। तो फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट तो होता ही है, तो एवरेज फोर्स इनटू अपन क्या कर देंगे सर? डिस्प्लेसमेंट या फिर इंक्रीज इन द लेंथ, ठीक है। यहाँ पे डिस्प्लेस, डिस्प्लेसमेंट की जगह पे आप लिख दीजिएगा increase in the length. Displacement की जगह पे आप लिख दीजिएगा क्या sir? Increase in the length, ठीक है। अब जरा ध्यान रखेंगे, तो potential energy is equal to work हो चुका है, is equal to average force. तो एवरेज फोर्स कैसे निकाला जाता है सर? इनिशियली फोर्स कुछ नहीं था, फाइनली फोर्स एफ के बराबर था, एवरेज निकालना है तो डिवाइड बाय टू कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं सर। उसके बाद what is the increase in the length? तो सर लेंथ में जो इंक्रीज है ना वो डेल्टा एल के अमाउंट का है। <clears throat> क्या आप लोग को ये वाली बात समझ में आ रही है? लेंथ में जो इंक्रीज है सर वो डेल्टा एल के अमाउंट का इंक्रीज है। तो यहां पे ना आप इसको ऐसे कर सकते हैं कि potential energy is equals to work is equals to, यहां इसको ऐसे, ऐसे कर दो, हाफ इंटू एफ इंटू क्या हो जाएगा सर? डेल्टा एल हो जाएगा। क्या आप लोग को यहां तक की बात समझ में आ गई है? जल्दी से जल्दी मुझे आप कंफर्मेशन दे दें यहां तक की स्लाइड का कि क्या आप लोग को ये वाली बात समझ में आ रही है। कमेंट सेक्शन में लिखते हुए चलना भाई, पक्का ये वाला फंडा पूरा क्लियर है। अब जरा गौर करना इस वायर के ऊपर, इस वायर का लेंथ वगैरह समझ में आ गया आप लोग को। अब इस वायर का जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, <clears throat> ठीक है, इस वायर का जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है वो ए के बराबर है, uniform area of cross section है, इसका जो uniform area of cross section है वो मान लेते हैं अपन ए के बराबर है, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो अगर मैं इस इस वायर का इनिशियल वॉल्यूम आपसे पूछूं ना, मैं आपसे क्या पूछ रहा हूं, इस वायर का मैं आपसे पूछ रहा हूं इनिशियल वॉल्यूम क्या होगा। अगर मैं आपसे पूछता हूं इस वायर का इनिशियल वॉल्यूम क्या होगा, तो सर वॉल्यूम होता है एरिया इंटू लेंथ, तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा ए इंटू एल के बराबर, ठीक है। क्या आपके दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर है? यस सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर है, ठीक है। तो U is equals to half F into delta L आ चुका है, ठीक है। अब जरा गौर करेंगे इसके ऊपर, ठीक है। मैंने क्या बोला, <clears throat> वॉल्यूम क्या है वायर का, सर वॉल्यूम तो है वायर का ए इंटू एल, ठीक है। तो अपन एक काम करते हैं, मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कर देते हैं राइट हैंड साइड में, ठीक है। राइट हैंड साइड में अपन मल्टीप्लाई भी कर देते हैं और डिवाइड भी कर देते हैं। सर किससे, वॉल्यूम ऑफ द वायर से, by the volume of the wire, volume of the wire से मल्टीप्लाई भी कर देना और डिवाइड भी कर देना। Sir what is the volume, तो सर वॉल्यूम होता है एरिया इंटू लेंथ, तो एरिया इंटू लेंथ मतलब ए इंटू एल। बोलो हाँ कि ना? यस सर, बात तो बिल्कुल सटीक तरह से क्लियर है, ठीक है। तो देयरफॉर जो potential energy स्टोर हो रही है ना, वो क्या हो रही है, हाफ इंटू एफ इंटू क्या था अपने पास में, डिस्प्लेसमेंट था, ठीक है। अपन एक काम करने वाले हैं यहाँ पर, अपन जो है ना, अपन एक काम करने वाले हैं यहाँ पर, अपन वॉल्यूम से मल्टीप्लाई करेंगे, वॉल्यूम से डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो what is the volume of the wire, तो A into L is the volume of the wire, तो उससे अपन ने मल्टीप्लाई कर दिया। अब डिवाइड कैसे करेंगे, तो भैया ए से यहाँ पे और एल से यहाँ पे कर दिया। बोलो क्या आप लोग को यहां तक की बात समझ में आ गई? सर बाकायदा समझ में आ गई है। This is the elastic potential energy, this is the elastic potential, this is the this is the elastic potential energy of the wire. बोलो हाँ कि ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है सर, यहां तक का फंडा पूरा क्लियर है, ठीक है। अब मैं आपको बताऊं जरा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सी बात, ये जो एफ अपॉन ए है ना, फोर्स अपॉन एरिया जो है ना, this is basically the stress, और जो अपने पास में ये है ना delta L by L, this is basically the strain, ठीक है। ये स्ट्रेस हो गया, ये स्ट्रेन हो गया, और यहाँ पे जो लिखा है ना A into L, this A into L is the volume of the wire, this A into L is the volume of the wire. बोलो कोई दिक्कत वाली बात है क्या? तो यहाँ पे U क्या हो जाएगा, half into stress into strain into A L क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ द वायर हो जाएगा, ठीक है। तो अब इसके हिसाब से ना आप इसको ऐसे भी कर सकते हो कि therefore potential energy is equals to, यहाँ पे क्या हो जाएगा हाफ। अब सुनना भाई, बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज देखो बता रहा हूँ, हाफ इंटू यहाँ पे स्ट्रेस इंटू स्ट्रेन, तो फोर्स अपॉन एरिया क्या हो गया, स्ट्रेस into delta L by L क्या हो गया, स्ट्रेन हो गया, और इनटू क्या हो जाएगा सर, इनटू हो जाएगा volume of the wire, into क्या हो जाएगा sir, volume of the wire, into क्या हो जाएगा sir, volume of the wire हो जाएगा। This becomes the potential energy, this becomes the potential energy, बोलो हाँ कि ना, this becomes the potential energy of a wire. और अगर ये potential energy है तो इसकी यूनिट क्या हो जाएगी सर, जूल्स हो जाएगी इसकी यूनिट, ठीक है। आया समझ के नहीं आया? ये है तो potential energy ना, तो इसकी यूनिट क्या हो जाएगी सर, आखिरकार energy है तो यूनिट इसकी हो जाएगी सर जूल्स के बराबर, इसकी यूनिट हो जाएगी सर जूल्स के बराबर। तो half into stress into strain into volume of the wire, ये लंबा सा फॉर्मूला जो है ना, this becomes the formula for the potential energy, ठीक है। तो भैया दिल में बसा के रखना, एक तो इस वाले फॉर्मूले को जहां पूरा फॉर्मूला खुल चुका है, ठीक है, ऐसे करके, और उसके बाद जब कंपैक्ट इसका वर्जन था तो कंपैक्ट वर्जन इसका ये है। तो potential energy is equals to half into stress into strain into volume of the wire. क्या आप लोगों के दिमाग में ये वाला फंडा शानदार जानदार तरह से बैठ गया है? यस सर, शानदार तरह से बैठ गया है, ठीक है। अब मैं आप लोगों को ना एक बहुत ही प्यारी चीज, देखो भैया तुम लोगों ने इसका जो स्क्रीनशॉट लेना है भाई, डेरिवेशन का स्क्रीनशॉट जो है ना वो लेना, यहाँ से स्टार्ट कर दो भाई, ठीक है। बार बार अपन इसका स्क्रीनशॉट नहीं ले पाएंगे, तो आप यहाँ से स्टार्ट कर दो इसका स्क्रीनशॉट लेना। ये वाला फंडा क्लियर हो गया, इसका स्क्रीनशॉट लो अब, क्लियर हो गया, इसका स्क्रीनशॉट लो अब, क्लियर हो गया पक्का। अभी डेरिवेशन चल ही रहा है, तो half into stress into strain into into volume तो आ ही चुका है, ठीक है। अपन एक काम कर लेते हैं, सिंस अपन जो वायर खींच रहे थे ना, तो हमको ये पता होना चाहिए कि भाई यंग्स मॉडुलस का पूरा फंडा क्या होता है, ठीक है। हमको ये पता होना चाहिए कि यंग्स मॉडुलस का पूरा फंडा क्या होता है। तो सर जो पूरा मसला था ना, <clears throat> light colour लेते हैं हल्का सा। देखो भैया क्या होता है कि अगर आप यंग्स मॉडुलस की बात करते हैं, ठीक है, तो this is basically the normal stress upon longitudinal strain, ठीक है। ये हम लोगों ने इसको पूरा पढ़ के रखा है। तो यंग्स मॉडुलस का फॉर्मूला होता है नॉर्मल स्ट्रेस अपॉन नीचे क्या आएगा सर, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन आ जाएगा, ठीक है। अभी मैं जिससे कंसर्न हूं ना, मैं इस वाले इक्वेशन से कंसर्न हूं, so this becomes my first equation. यहां तक का मसला पूरा क्लियर है, ये अपने पास फर्स्ट इक्वेशन था, ठीक है। अब एक काम करते हुए चलते हैं, तो यहाँ पे अगर हम देखें ना इसको ब्रॉडली, तो broadly Young's modulus is basically stress कैसा है, नॉर्मल स्ट्रेस ही है, और स्ट्रेन कैसा है, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन ही है, तो स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन हो जाएगा। तो देयरफॉर अगर आप यहां से सिर्फ स्ट्रेस भी निकालेंगे, अगर आप यहां से सिर्फ स्ट्रेस भी निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, यंग्स मॉडुलस इनटू क्या हो जाएगा सर, स्ट्रेन हो जाएगा, ठीक है। क्या बोला मैंने, क्या बोला मैंने, क्या बोला मैंने, अगर आप सिर्फ स्ट्रेस भी निकालोगे, अगर आप सिर्फ स्ट्रेस भी निकालोगे तो क्या हो जाएगा, यंग्स मॉडुलस इनटू स्ट्रेन हो जाएगा। क्या आप लोग के दिमाग में ये वाला फंडा शानदार तरह से क्लियर है सर? बिल्कुल शानदार तरह से क्लियर है, ठीक है। तो देयरफॉर अपन क्या करेंगे ना, therefore putting the value of stress into first equation, therefore putting <clears throat> the value of stress into first equation, ठीक है। जैसे अपन स्ट्रेस की वैल्यू को पुट करेंगे फर्स्ट इक्वेशन में तो हमारे सामने क्या बन करके आने वाला है, जरा गौर करते हुए चलेगा। Potential energy is equals to half into क्या था सर, स्ट्रेस था, इनटू क्या था सर, स्ट्रेन था, इनटू क्या था sir, volume of the wire था, ठीक है। अब जरा गौर करते हुए चलना, potential energy is equals to half into stress के जगह पे आप लिख सकते हैं क्या, यंग्स मॉडुलस इनटू स्ट्रेन, ठीक है। स्ट्रेस की जगह पे आप लिखेंगे यंग्स मॉडुलस इनटू स्ट्रेन, बगल में स्ट्रेन पहले से मौजूद था और बगल में वॉल्यूम पहले से मौजूद था, ठीक है। तो potential energy is equals to half into Young's modulus into strain into strain करेंगे तो स्ट्रेन का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। Half into Young's modulus into strain का स्क्वायर इंटू अपने पास में क्या हो जाएगा sir, वॉल्यूम ऑफ द वायर। क्या आप लोगों के दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर है? This becomes the potential energy, this becomes the this becomes the potential energy का कंप्लीट आंसर, ठीक है। तो अगर आप लोग को आंसर चाहिए होता है स्ट्रेस और स्ट्रेन के टर्म्स में सिर्फ, तो ये रहेगा आपके पास काम की equation, half into stress into strain into volume of the wire. लेकिन आपको अगर यंग्स मॉडुलस के टर्म्स में चाहिए तो half into Young's modulus into strain का स्क्वायर इंटू वॉल्यूम, ठीक है। This is the potential energy और इसकी यूनिट क्या हो जाएगी सर, ऑब्वियसली ये भी वही चीज है, potential energy ही है, तो इसकी यूनिट क्या हो जाएगी सर, जूल्स ही तो रहेगी। यूनिट क्या रहेगी सर इसकी, जूल्स रहेगी, ठीक है। क्या आप लोगों के दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर है? इस पर भी दिल बना लो, काम की इक्वेशन तो ये वाली भी है, ठीक है। इस पर भी दिल बना लो, काम की इक्वेशन तो ये वाली भी है। जल्दी करना प्लीज, फिर अपन इसमें आगे बढ़ने वाले हैं। जल्दी इसका स्क्रीनशॉट ले लो। 3 2 1 रेडी गो। सुपर डन हो चुका है सर एंड सुपर क्लियर हो चुका है सर, ठीक है। अब मैं तुम्हें करवा रहा हूं एक बहुत ही जानदार शानदार चीज, ठीक है। This was elastic potential energy और अब हम डील करेंगे Elastic Potential Energy डेंसिटी से, ठीक है। ये अपने पास था Elastic Potential Energy और अब हम डील करने वाले हैं Elastic Potential Energy डेंसिटी। अब हम डील करने वाले हैं Elastic Potential Energy डेंसिटी से, ठीक है। तो इसको ना अपन छोटे वाले यू से करते हैं रिप्रेजेंट। Elastic Potential Energy बड़ा वाला यू होता है और Elastic Potential Energy डेंसिटी जो है ना सर वो होता है छोटा वाला यू। बोलो कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है? <clears throat> बताओ कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है? Elastic Potential Energy डेंसिटी को अपन करेंगे छोटे वाले यू से रिप्रेजेंट। चलो भाई अब जरा यहां पर फोकस करना स्टार्ट कर देना। देखो भाई तो इलास्ट जैसे मास का डेंसिटी क्या होता है sir? Mass density is basically mass upon volume. General formula, general formula. Mass का डेंसिटी क्या होता है सर? मास का डेंसिटी होता है मास अपॉन वॉल्यूम। उसी लिहाज से अगर आप निकालते हैं energy का डेंसिटी, तो energy का डेंसिटी क्या हो जाएगा सर? Energy upon volume. तो elastic potential energy density is equals to elastic potential energy upon volume. ये क्या हो जाएगा सर? Elastic potential energy, और इसको अपन डिवाइड कर देंगे किससे सर? वॉल्यूम से। ये हो जाएगा elastic potential energy density, ठीक है। तो elastic potential energy upon volume कर दिया गया। अब जरा गौर करना, elastic potential energy density is equals to elastic potential energy upon, नीचे अपन लिख देंगे क्या सर? वॉल्यूम लिख देंगे। नीचे अपन क्या लिख देंगे सर? वॉल्यूम लिख देंगे। बोलो कोई दिक्कत वाली बात है क्या? नहीं सर, यहाँ तक है तो फंडा पूरा क्लियर है। तो elastic potential energy density is equals to, भाई एक बात सुनते हुए चलना, what is the elastic potential energy? हमारे दिमाग में क्या चमका सर? Elastic potential energy अपन निकाल चुके हैं, half into Young's modulus into strain का स्क्वायर इंटू वॉल्यूम। हम निकाल चुके हैं half into Young's modulus into strain का स्क्वायर इंटू क्या था सर? वॉल्यूम था, ठीक है। This was elastic potential energy. अब इसको अपन डिवाइड कैसे करेंगे सर? इसको अपन डिवाइड करेंगे किससे सर? वॉल्यूम से, ठीक है। इसको हम लोगों ने डिवाइड कर दिया है वॉल्यूम से, ठीक है। अब देख क्या होता है ना भाई, अब मेरी बात सुनते हुए चलना, बहुत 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 इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। इस वाले वॉल्यूम से ये वाला वॉल्यूम जो है वो जाएगा कट। बोलो कोई दिक्कत तो नहीं है? ठीक है सर, यहाँ तक का वॉल्यूम पूरा कट जाएगा। तो elastic potential energy density is equals to half into Young's modulus into strain का स्क्वायर आ जाएगा। Half into Young's modulus into अपने पास में क्या आ जाएगा सर? स्ट्रेन का स्क्वायर आ जाएगा। बताओ ये वाला फंडा पूरा क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? ठीक है, half into Young's modulus into strain का स्क्वायर, वॉल्यूम से वॉल्यूम कट जाएगा, इतनी सी बात थी, ठीक है। तो अभी जो हम लोग निकाल चुके थे ना, that was elastic potential energy, ठीक है। कितना आ गया था वो? ये लिखा हुआ है elastic potential energy was half into Young's modulus into strain का square into volume, half into Young's modulus into strain का स्क्वायर इंटू वॉल्यूम, ठीक है। Elastic potential energy था। और जब elastic potential energy density निकालेंगे तो बस वॉल्यूम से इसको डिवाइड कर देंगे। जैसे अपन इसको डिवाइड करेंगे वॉल्यूम से तो वॉल्यूम से वॉल्यूम कट जाएगा, और जब वॉल्यूम से वॉल्यूम कट जाएगा, जब वॉल्यूम से वॉल्यूम कट जाएगा तो यहाँ पे गया वो तो, तो half into Young's modulus into strain का स्क्वायर, ठीक है। क्या आप लोगों के दिमाग में ये वाला फंडा क्लियर है सर? सुप्रीम तरह से क्लियर। अब जरा गौर करते हुए चलना अच्छे से, इसकी यूनिट क्या आएगी, ठीक है। What is the unit of elastic potential energy density, what is the unit? तो सर यूनिट की जब बात है ना तो जरा समझते हुए चलेगा सर। ये अपने पास बेसिक फॉर्मूला क्या आता है इसका? Energy अपॉन वॉल्यूम आता है। इसका जो बेसिक फॉर्मूला क्या है सर, वो है elastic potential energy upon volume. तो energy की जहां तक बात है तो energy रहता है जूल्स में, अपॉन जहां तक वॉल्यूम की बात है तो वॉल्यूम होता है सर मीटर क्यूब में, तो जूल पर मीटर क्यूब हो जाएगा। बोलो कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है। अगर इसके डायमेंशनल फॉर्मूला की बात होगी तो वो भी निकाल के रख देंगे। पहले आप जरा यहां तक का स्क्रीनशॉट लेंगे पक्का।
जब इसकी डायमेंशनल फॉर्मूला की बात है, इसकी यूनिट क्या हो चुकी है सर? देखो Elastic Potential Energy क्या हो चुका है, जूल्स में होगा, half into Young's modulus into strain का स्क्वायर इंटू वॉल्यूम। और जब Elastic Potential Energy डेंसिटी की बात होगी तो फॉर्मूला क्या हो चुका है, half into Young's modulus into strain का स्क्वायर, वॉल्यूम तो कट चुका है। उसके बाद इसका डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होगा अभी निकाल देते हैं, ठीक है। आ जाओ उसके डायमेंशनल फॉर्मूला के ऊपर, आ जाओ इसके डायमेंशनल फॉर्मूला के ऊपर। तो सर ये अपने पास जूल पर मीटर क्यूब था, ठीक है। तो जूल का मतलब क्या होता है, M L two T minus two, ठीक है। तो जूल का मतलब क्या होता है सर, जूल का मतलब होता है M L two T minus two upon नीचे क्या हो जाएगा वॉल्यूम, तो वॉल्यूम का मतलब क्या हो जाएगा मीटर क्यूब। तो यहाँ जब इसको अपन सॉल्व करेंगे ना तो कितना बच जाएगा, एम एल माइनस वन और अपने पास क्या बन जाएगा T minus two, M L minus one T minus two. क्या आप लोग के दिमाग में ये वाला फंडा क्लियर हो चुका है, ठीक है। तो जल्दी से आप जरा इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और ये अपने पास फॉर्मूला रहेगा to remember for elastic potential energy density, दिल में बसा के रखना। <clears throat> जल्दी इसका स्क्रीनशॉट ले लो बेटा, फिर कहानी में आपको आगे लेकर के चलते हैं, ठीक है। ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया, ठीक है। तो आपने इसका पूरा डेरिवेशन का स्क्रीनशॉट भी लेके रख लिया होगा, कहाँ से शुरुआत हुई थी भाई डेरिवेशन की। हाँ, एवरेज फोर्स इतना था, एक्सटेंशन ये था। तो एक बार मैं स्क्रीन से हट जाता हूँ ताकि आप लोग प्रॉपरली इसका स्क्रीनशॉट ले सकें अच्छे से। ये वाली बात समझ में आ गई है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, आ गया समझ, इसका स्क्रीनशॉट ले लो और फिर अपन ने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया, ठीक है। यस सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर है। अब आपको इसमें अपन आगे लेकर के चलने वाले हैं, जल्दी से आप इसको नोट डाउन कर लीजिए। चले फिर आगे बढ़े, कोई दिक्कत तो नहीं है। यस सर, यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर है। तो सम अप करने के लिए मैं आपको बता दूं एक बार कि Elastic Potential Energy का जो हमारे पास फॉर्मूला आ चुका है, सम अप करने के लिए पूरा बता रहा हूं, इसका स्क्रीनशॉट लेना, कॉपी में नोट कर लेना, वुड बी बेटर, ठीक है। Elastic Potential Energy, पहली बात तो याद रखो इसको रिप्रेजेंट करना है कैपिटल you से, फर्स्ट थिंग फर्स्ट, ठीक है। Elastic potential energy capital U से करेंगे इसको रिप्रेजेंट। इसका जो फॉर्मूला आता है सर, वो फॉर्मूला आता है half into Young's modulus into strain का square, half into Young's modulus into strain का स्क्वायर इंटू नीचे क्या आ जाएगा सर, वॉल्यूम आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं सर यहाँ तक तो। और उसके बाद इसकी यूनिट क्या होगी सर, जूल्स होगी, एब्सोल्युटली सर। इसकी यूनिट क्या होगी सर, इसकी यूनिट हो जाएगी जूल्स के बराबर, ठीक है। ये अपने पास हो गया Elastic Potential Energy का पूरा मसला क्लियर, ठीक है। अब आते हैं दूसरी चीज के ऊपर, which is basically elastic potential energy density. This is basically the elastic potential, this is basically the elastic potential energy density, this is basically the elastic potential energy density, ठीक है। तो Elastic Potential Energy डेंसिटी का जो फॉर्मूला होगा सर वो क्या हो जाएगा, तो जरा इस पे गौर फरमाया जाए। पहली बात तो करेंगे इसको अपन छोटे वाले यू से रिप्रेजेंट, ठीक है। पहली बात तो ये कि सर इसको अपन करेंगे क्या, छोटे वाले यू से रिप्रेजेंट, और इसका फॉर्मूला आ गया था sir half into यंग्स मॉडुलस इनटू सिर्फ और सिर्फ स्ट्रेन का स्क्वायर, वॉल्यूम तो निपट चुका है, half into Young's modulus into सिर्फ और सिर्फ क्या स्ट्रेन का स्क्वायर, वॉल्यूम तो यहाँ से निपट चुका है, बोलो कोई दिक्कत तो नहीं है। तो यहाँ पर इसके हिसाब से इसकी जो यूनिट है ना वो हो जाएगी यूनिट is joules, ठीक है। इसकी जो यूनिट है ना सर वो हो जाएगी जूल्स के बराबर, और इसकी जो यूनिट है ना वो हो जाएगी जूल पर मीटर क्यूब, ठीक है। इसकी यूनिट क्या हो जाएगी sir, joule per metre cube, energy upon volume, और ऊपर सिर्फ energy था। मेरे ख्याल से आप लोगों के दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो चुका होगा। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लिया जाए, फिर आपको कहानी में अपन आगे लेके चलने वाले हैं। हो गया सर, पूरा फंडा क्लियर हो चुका है, यस सर। इसको अपन यूज करेंगे ना फॉर फॉर्मूला, जब भी चाहिए फॉर्मूला देख लेंगे वहां से, ठीक है। यहाँ पे लिखा है half into Young's modulus into, एक second, half into stress into strain into volume of the wire. उसके बाद स्ट्रेस को अपन ने खोला तो यंग्स मॉडुलस इंटू स्ट्रेन आया था, तो यंग्स इंटू स्ट्रेन का स्क्वायर फिर वॉल्यूम हो गया था, ठीक है। And what is the elastic potential energy density, तो half into Young's modulus into strain का स्क्वायर इटसेल्फ, ठीक है। यस सर, बढ़िया। अब आते हैं एक और शानदार सी चीज के ऊपर, फिर आएगा न्यूमेरिकल। ये आता है सर poissons ratio. क्या आता है सर? poissons ratio आता है। इसको समझने के लिए ना आपको बस एक बात पे खास ध्यान देना पड़ता है कि अगर आप किसी वायर को, ठीक है, किसी मोटे सिलेंड्रिकल रॉड को अगर आप नीचे की तरफ खींचोगे ना तो उसका लेंथ तो बढ़ जाएगा, बट उसका जो, जो साइडवेज जो उसकी विड्थ है ना वो ऐसी थोड़ी सी पतली हो जाएगी, ठीक है। तो वायर लंबा हो जाएगा लेकिन फिर पतला हो जाएगा। तो यहाँ पे उसके बारे में बात की गई है, जरा गौर करते हुए चलेंगे अपन इत्मीनान से। तो when a deforming force is applied at the free end of the suspended wire, किसी सस्पेंडेड वायर के फ्री एंड पे अगर अपन ने एक डिफॉर्मिंग फोर्स को अप्लाई कर दिया है तो वायर का लेंथ कितना है सर, एल के बराबर है। वायर का रेडियस कितना है सर, आर के बराबर है। तो उसकी लेंथ जो है वो इंक्रीज हो जाएगी बाई डीएल का अमाउंट, ठीक है। अगर लेंथ उसकी एल के बराबर थी, रेडियस उसका आर के बराबर था, आपने वायर को खींचा तो लेंथ उसकी बढ़ जाएगी, रेडियस उसका कम हो जाएगा, बट इट्स रेडियस डिक्रीजेस, ठीक है। लेंथ उसकी बढ़ जाएगी लेकिन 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 but its radius decreases by an amount of dr, ठीक है। लेंथ बढ़ गई डीएल के अमाउंट से, रेडियस घट गया डीआर के अमाउंट से। नाउ यहाँ पे दो तरह के स्ट्रेन प्रोड्यूस हो रहे हैं भाई साहब, ठीक है। Now two types of strains are produced by a single force, ठीक है। ये सिंगल फोर्स भर अप्लाई करने से इस वायर के अंदर दरअसल दो तरह के स्ट्रेन प्रोड्यूस हो चुके हैं, मतलब दो तरह के चेंज इन कॉन्फ़िगरेशन आपको देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है। सर कौन कौन से हैं वो दो तरह के चेंज इन कॉन्फ़िगरेशन? तो सर पहला क्या होता है कि लेंथ तो बढ़ जाएगी, ठीक है, तो उसे कहा जाएगा लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन। पहला क्या होता है सर, इसकी लेंथ जो थी ना, लेंथ तो बढ़ गई तो इसे कहा जाएगा लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन। और लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन का फॉर्मूला क्या होता है, change in length upon original length, ठीक है। दूसरा क्या होता है कि यहाँ पे ना साइडवेज कंप्रेशन आता है, ठीक है। तो साइडवेज के लिए अपन एक वर्ड यूज करते हैं लेटरल। क्या बोला मैंने, क्या बोला मैंने, क्या बोला मैंने कि साइडवेज जो मैं कह रहा हूं ना कि भाई साइड से एक कंप्रेशन आ रहा है, तो साइडवेज के लिए हम एक वर्ड यूज करेंगे which is basically the word lateral.
ठीक है, तो साइडवेज कंप्रेशन आ जाएगा, लेटरल कंप्रेशन आ जाएगा। तो यहाँ पे अपन लिख देंगे lateral strain is equals to minus delta R upon R हो जाएगा। माइनस डेल्टा आर क्या शो करता है कि उसका जो रेडियस है ना वो हल्का सा पिचक गया है, ठीक है। अगर रेडियस पिचक जाएगा तो डेल्टा आर कैसा हो जाएगा सर, डेल्टा आर हो जाएगा निगेटिव, ठीक है। ये वाला फंडा पूरा क्लियर है। तो longitudinal strain is delta L upon L और lateral strain is basically minus का डेल्टा आर अपॉन आर, ठीक है। अब जो poissons ratio होता है वो दरअसल इन्हीं दो खूबसूरत चीजों का रेशियो होता है। poissons ratio जो है ना वो पहली बात तो लेटरल स्ट्रेन जो साइडवेज कंप्रेशन आया तो minus delta R upon R, और लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन जो वर्टिकल एक्सटेंशन आया था तो ये अपने पास डेल्टा एल अपॉन एल हो जाएगा। तो ये जो रेशियो यहां पर डेवलप हुआ है इसे कहा जाता है poissons ratio. डायग्राम मैं आपको एक दफा क्लियर करके पूरा बता देता हूं, ठीक है। तो poissons ratio में अपन अभी क्या चीज समझी, poissons ratio में हमने अभी क्या चीज पढ़ ली है तरीके से सर, ये था कि जब किसी वायर को खींचोगे तो वायर लंबा होगा लेकिन पतला भी हो जाएगा, ठीक है। वायर जो है वो लंबा तो होगा लेकिन वायर जो है वो पतला भी हो जाएगा। तो अब मेरी बात सुनते हुए चलना तरीके से, क्या होता है यहाँ पे, मान लेते हैं कि एक वायर अपने पास, ठीक है, मान लेते हैं कि अपने पास में एक वायर है कुछ इस तरह, ये रहा अपने पास में वायर, ठीक है। अब इसका ना जो बेसिकली लेंथ है इसकी सर, वो लेंथ है इसकी एल के बराबर, कोई दिक्कत तो नहीं है सर। इसकी जो लेंथ है ना सर वायर की, वो वायर की लेंथ है अपने पास में कितनी मान लेते हैं अपन, इसकी वायर की लेंथ अपन मान लेते हैं चलो सर एल के बराबर इसकी लेंथ है, ठीक है। अब क्या हुआ, जैसे अपन इसको खींचा नीचे की तरफ, ठीक है, जैसे ही हमने इस वायर को ना ऐसे नीचे की तरफ ऐसे पुल डाउन किया, ठीक है, तो this is basically the deforming force which is applied on the wire, ठीक है। तो F is the deforming force, ठीक है। तो इसके इफेक्ट में क्या होता है कि वायर जो है ना वो नीचे खिसकेगा और फिर साइड से ऐसे पतला भी होता हुआ चलेगा, ठीक है। तो वायर का अब जो कॉन्फ़िगरेशन बनने वाला है, वायर का अब जो कॉन्फ़िगरेशन बैठने वाला है ना वो ऐसा कुछ बैठने वाला है। मेरी बात सुनते हुए चलना अच्छे से, इंटरेस्टिंग चीज़ है भाई। वायर का अब जो कॉन्फ़िगरेशन बैठने वाला है वो कुछ ऐसे बैठने वाला है, ठीक है। तो अब क्या होने वाला है सर, जरा गौर फरमाएंगे अपन इस पे तो मजा आएगा अपने को, बोलो हाँ कि ना, ठीक है। अब देखो पता क्या होता है, ये साइड से तो गया, ये साइड साइड से तो गया, साइड साइड से तो गया भाई ये, ठीक है, ये निपट गया है साइड साइड से, ठीक है। अब क्या हुआ कि वायर का लेंथ ऐसे इतना बड़ा हो चुका है, ठीक है। अब ना इसकी जो एक्सेस थी, जिस एक्सेस के रिस्पेक्ट में हम सारी चीज़ें जो है वो मेजर कर रहे थे, वो axis, this was the axis, green से बनाऊंगा, this was the axis basically, ठीक है। तो पता है क्या होता है, इसको अपन अभी करते हैं ब्रोकन लाइन से, इसको अपन अभी करते हैं क्या, ब्रोकन लाइन से, ठीक है। तो ये एल था और अभी ये एक्सटेंशन आया इसके अंदर, तो एक्सटेंशन को अपन अभी नाम दे देते हैं क्या सर, डेल्टा एल का एक्सटेंशन, ठीक है। ये जो एक्सटेंशन आ रहा है ना वायर में, इसको भी अपन नाम क्या देते हैं सर, डेल्टा एल का एक्सटेंशन था ये, ठीक है। कोई दिक्कत तो नहीं है इसके अंदर, यस सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर है। तो एक्सटेंशन तो पॉजिटिव ही आया ना, डेल्टा एल is positive, ठीक है। लेकिन आप जरा इसके रेडियस के बारे में सोचते हुए चलना, यहाँ पे तुम्हें सही चीज़ समझ में आती है, ठीक है। देखो भाई, इनिशियली ऐसा मोटा वाला वायर था तो इसका जो रेडियस था वो आर के बराबर था, ठीक है। अब पता है क्या हुआ, वायर जो है ना वो पतला हो गया। जब वायर पतला हो गया ना तो इसके लेंथ में क्या है, यहाँ पे जो साइडवेज ना एक कॉन्ट्रैक्शन आया। जब वायर पतला हो गया तो इसमें क्या है सर, एक साइडवेज कॉन्ट्रैक्शन आया है। पहले वायर यहाँ पे था, वायर यहाँ पे आ गया। So this is the sideways contraction, ठीक है, this is the sideways contraction, और इसको अपन कहते हैं माइनस का डेल्टा आर, ठीक है। तो साइडवेज कॉन्ट्रैक्शन माइनस का डेल्टा आर। अब जो poissons ratio होता है ना सर, इस poissons ratio का जो बेसिकली फॉर्मूला डेवलप होता है वो अपने पास क्या होता है, Poisson's ratio is lateral strain. Lateral का मतलब होता है साइडवेज क्या क्या चेंजेस आ गए, तो लेटरल स्ट्रेन अपॉन नीचे क्या आता है सर, लॉन्गिट्यूडिनल स्ट्रेन, ठीक है। तो लेटरल स्ट्रेन अपॉन नीचे क्या आ जाएगा सर, लॉन्गिट्यूडिनल स्ट्रेन, ठीक है। तो देयरफॉर अब मेरी बात सुनते हुए चलना शानदार तरह से, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। तो Poisson's ratio is equal to lateral strain, मतलब साइडवेज जो चेंजेस आ रहे हैं, तो अपने पास कितना हो जाएगा सर, माइनस का delta R upon R, this is the lateral strain, ठीक है। अपॉन नीचे क्या होगा सर, वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन, तो वॉल्यूम मतलब सॉरी लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन, तो लेंथ में आने वाला चेंज जो कि पॉजिटिव है upon original change, original length, ठीक है। तो ये अपने पास में सिग्मा हो जाएगा, lateral strain upon longitudinal strain, and this is going to be a basically unitless quantity. जो सिग्मा है ना अपने पास, this sigma is basically going to be a unitless quantity. This sigma is basically going to be a unitless quantity. This sigma is basically going to be a unitless quantity. क्या आप लोगों के दिमाग में ये वाला फंडा शानदार जानदार तरह से क्लियर हो चुका है? मैं चाहूंगा कि आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी, ठीक है। आया समझ, आया समझ कि नहीं आ गया? यस सर, ये वाला फंडा शानदार तरह से क्लियर हो चुका है। क्लियर करा जाए इसको? यस सर, क्लियर करा जाए, ठीक है। चलिए जी हाँ, यहाँ तक का poissons ratio पूरा क्लियर था। अब इस स्लाइड का आप स्क्रीनशॉट ले लेना, उसके बाद फिर अपन को न्यूमेरिकल्स भी इस पर बेस्ड जो है वो सॉल्व करने थे, ठीक है। जल्दी आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे। 3 2 1 ready go, super clear super done है सर। चलो ओके बढ़िया, मूविंग ऑन। अच्छा, here negative sign shows that if the length increases, negative sign जो आ रहा है ना, देखो यहाँ पर भी क्या था, नेगेटिव साइन यहाँ पर भी मौजूद था, ठीक है, ये था, ये था, हाँ ये अपने पास देखो यहाँ पर नेगेटिव साइन मौजूद था। ये क्या बताता है कि जब लेंथ बढ़ता है ना तो रेडियस जो है वो घट जाता है, ठीक है, that is basically represented by the negative sign. तो here negative sign shows that if the length increases then the radius of the wire decreases, तो Poisson's ratio is a unitless and dimensionless quantity, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन के ऊपर। पहला वाला सवाल ये रहा आप लोगों के सामने। A steel wire of length 4 metre is stretched through 2 millimetre. इसका मतलब जो भी गिवन डेटा है उसको लिखते हुए चलते हैं इत्मीनान से। तो इसका जो लेंथ गिवन है फोर मीटर इसकी इनिशियल लेंथ थी। ये आ रहे हैं अपन पहले वाले क्वेश्चन के सोल्यूशन के ऊपर। तो इसकी जो लेंथ है ना सर वो है फोर मीटर, ठीक है। उसके बाद जो इसके अंदर एक्सटेंशन प्रोड्यूस हो रहा है ना sir, that extension is basically of 2 millimetre. The extension is basically of 2 millimetre. तो अपन क्या कर देंगे, 2 और मिली का मतलब क्या है, 10 की पावर माइनस तीन मीटर, ठीक है। तो extension is 2 millimetre and the cross sectional area of the wire is 2 millimetre square. जो वायर का जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो है 2 मिलीमीटर स्क्वायर। तो एरिया जो है ना वो अपने पास क्या है सर, 2 मिलीमीटर का स्क्वायर है। तो 2 मिली का मतलब क्या है, 10 की पावर माइनस तीन, ठीक है। तो अच्छा एक सेकेंड रुकना, 2 उसके बाद मिलीमीटर का स्क्वायर था ना, तो मिली का मतलब क्या होता है सर, 10 की पावर माइनस तीन इंटू मीटर, इसका अपन स्क्वायर कर देंगे तो 2, उसके बाद क्या हो जाएगा 10 की पावर माइनस छः और फिर क्या हो जाएगा मीटर का स्क्वायर, ठीक है। तो 2 मिलीमीटर का स्क्वायर, 2 10 की पावर माइनस छः इंटू मीटर का स्क्वायर, ठीक है। यस सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर है। If the Young's modulus of the steel is 2 10 की पावर ग्यारह, ठीक है, तो यंग्स मॉडुलस जो है ना स्टील का वो है 2 इंटू दस की पावर ग्यारह newton per metre square. Young's modulus जो है ना सर वो है दो दस की पावर ग्यारह newton per metre square. Then find the energy density of the wire. हमें यहाँ पे निकालना है what is the energy density of the wire. हमें यहाँ पे क्या निकालना है sir, what is the energy density of the wire. तो आप जरा गौर करते हुए चलेंगे अच्छे से, बेहतरीन तरह से आप जरा गौर करते हुए चलेंगे। एरिया गिवन है, लेंथ गिवन है, ठीक है। आपको निकालना है energy density of the wire. तो उसका फॉर्मूला होता है half into Young's modulus into strain का स्क्वायर।
This is the energy density of the wire, joule per metre cube आएगा इसका, इसका यूनिट, ठीक है। तो यहाँ पे अपन क्या कर देंगे, हाफ इंटू, भाई एक बात समझना, यंग्स मॉडुलस की वैल्यू तो अपन पुट कर देंगे, बट स्ट्रेन कैसे निकलता है, ठीक है। तो सर स्ट्रेन निकालने के लिए एक ही फंडा होता है, change in length upon original length कर दिया जाता है, ठीक है। तो यंग्स मॉडुलस कितना है सर, दो दस की पावर ग्यारह, ठीक है। उसके बाद जब स्ट्रेन निकालना है ना, तो स्ट्रेन क्या हो जाएगा sir, change in length upon original length, ठीक है। तो जरा गौर करना, what is the change in length sir, two ten to the power minus three, this is the change in length upon what is the original length sir, original length is basically 4, ठीक है। तो, uh, half into Young's modulus into strain का स्क्वायर था, तो अपन करेंगे फिर बाकायदा यहाँ पर स्ट्रेन का स्क्वायर, ठीक है। तो elastic potential energy density is equals to, अब जरा गौर करना, 2 से 2 जो है वो निपट गया, ठीक है, 2 से 2 जो है वो तो निपट गया, तो अपने पास अब क्या बचने वाला है, जरा गौर करना है इसके ऊपर, आ, 10 की पावर प्लस का 11 इंटू, पता है क्या हो जाएगा, आ, दो अपॉन चार था, मतलब एक अपॉन दो, ठीक है। एक अपॉन दो का स्क्वायर करेंगे तो एक अपॉन दो का स्क्वायर, स्क्वायर एक अपॉन चार हो जाता है, और 10 की पावर माइनस तीन का स्क्वायर करेंगे, 10 की पावर अपन कहाँ तक पहुंच जाएंगे सर, माइनस के 6 तक पहुंच जाएंगे, ठीक है। अब जरा गौर करते हुए चलना अच्छे से, तो ये वाला फंडा पूरा क्लियर है, यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर है। तो elastic potential energy density half into Young's modulus into अपने पास क्या था सर, स्ट्रेन का स्क्वायर था, तो अपन ने करा तो स्ट्रेन का स्क्वायर, ठीक है, डेल्टा एल अपॉन एल करा, जी सर जी सर जी सर, स्ट्रेन सही करा ना अपन ने सर, बिल्कुल सही करा, ठीक है। चलो अब एक काम करते हुए चलना, one by four is zero point two five, one by four is zero point two five और 10 की पावर 11 में से 6 को माइनस कर देंगे तो बचेगा 5, ठीक है। तो 0.25 10 की पावर 5 बोल लो, या फिर आप इसको ऐसे कर लो 2.5 और 10 की पावर 4 कर लो, कोई दिक्कत नहीं है सर, एक ही बात है, ठीक है। पॉइंट को अपन एक दफा आगे लेके चले गए तो ज़ीरो, अ, 2.5 10 की पावर 4 हो जाएगा, तो 2.5 10 की पावर 4, अ, जूल पर मीटर क्यूब, ठीक है। अ, energy डेंसिटी है तो फिर energy अपॉन वॉल्यूम, तो 2.5 10 की पावर 4 आ जाएगा। आप मुझे कंफर्मेशन दें कि क्या आप लोग को यहां तक की बात समझ में आ रही है? 2.5 10 की पावर 4 तक की जो बात है, क्या आप लोग को ये वाली बात समझ में आ रही है? सर बिल्कुल सटीक तरह से क्लियर हो गया पूरा फंडा, ठीक है। चलें अब उसके बाद, अच्छा ये अपने पास आंसर तो आ ही चुका है, ठीक है। इसको तरीके से अपन इसे क्या है दिल विल बना दें इसके ऊपर, ताकि अपने पास आंसर है ये चमके। उसके बाद क्या पूछा हुआ इसके अंदर और कुछ पार्ट था क्या, then find the elastic potential energy stored in the wire, ठीक है। पहले elastic potential energy density पूछ रहे थे, अब पूछ रहे हैं सीधे तौर पे what is the elastic potential energy itself, ठीक है। तो elastic potential energy निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, energy डेंसिटी इंटू वॉल्यूम। अब मेरी बात तुम सुनना, ठीक है, यहां से तुमको ना पूरा फंडा जो है ना वो शानदार तरह से क्लियर हो जाएगा। नाउ मेरी बात सुनो, देखो Elastic potential energy is equals to elastic poten-, sorry, elastic potential energy density is equals to elastic potential energy upon volume, ठीक है। नाउ अगर आपको यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ elastic potential energy निकालनी है तो elastic potential energy density को आप बस वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, इतनी सी बात है, ठीक है। Now what is the elastic potential energy density? What is the elastic potential energy density? 2.5 10 की पावर 4 है। क्या है सर? यहाँ पे है 2.5 इंटू दस की पावर 4, 2.5 दस की पावर 4 इंटू अपन वॉल्यूम करेंगे तो वॉल्यूम कैसे निकलता है सर? एरिया इंटू लेंथ से निकलता है वॉल्यूम, ठीक है। एरिया इंटू लेंथ से निकलता है वॉल्यूम। 2.5 10 की पावर 4 into what is the area, देखें जरा what is the area. तो सर एरिया है अपने पास में क्या, 2 मिलीमीटर स्क्वायर, मतलब दो दस की पावर माइनस छः। क्या है सर, क्या है सर? दो दस की पावर माइनस छः। एरिया क्या है सर? दो दस की पावर माइनस छः into what is the initial length. तो जरा गौर फरमाया जाए तो sir initial length was just 4 metres के बराबर, ठीक है। इनिशियल लेंथ अपने पास कितना है सर? 4 मीटर के बराबर है। तो u is equals to, जरा गौर करते हुए चलना अच्छे से, 2.5 इंटू फोर करेंगे तो 10 हो जाएगा, 2.5 इंटू फोर करेंगे तो 10 हो जाएगा, 10 इंटू टू करेंगे तो 20 हो जाएगा। उसके बाद क्या है सर, 10 की पावर माइनस दो हो जाएगा। तो u अपने पास कितना है सर, दो इंटू दस की पावर माइनस एक हो जाएगा, तो टू अपॉन टेन हो जाएगा। तो टू अपॉन टेन कितना होता है सर, 0.2 जूल्स होता है, ठीक है। टू अपॉन टेन क्या होता है सर, टू अपॉन टेन होता है 0.2 जूल्स, ठीक है। टू अपॉन टेन कितना हो जाएगा सर, 0.2 जूल्स। अब आप मुझे कंफर्मेशन दें कि क्या आप लोग को यहां तक की बात शानदार जानदार तरह से समझ में आ रही है क्या? जल्दी आप मुझे कंफर्मेशन दें कि क्या आप लोग को यहां तक की बात जबरदस्त तरह से समझ में आ गई है या सब पूरा क्लियर हो गया है। तो सवाल का जो प्रॉपर स्क्रीनशॉट होगा वो आप लेना यहां से स्टार्ट करेंगे। This was the very first question, clear है? ओके सर, ये वाला फर्स्ट क्वेश्चन था और ये रहेगा इसका फिर, अ, डिटेल सोल्यूशन का अगला वाला part. Clear? 3 2 1 ready go, super done, super clear. Okay sir, निपटाया जाए इसको। अब आपको लेके चलते हैं अपन इसके अगले वाले सवाल की तरफ, ठीक है। What is the next new question? तो a cube is subjected to a pressure of 5 into ten to the power 5 newton per metre square, ठीक है। इतने का प्रेशर लगा करके रखा हुआ है क्यूब के ऊपर, ठीक है। तो अपन इसको लिख लेते हैं कि what is the pressure, 5 into ten to the power 5 newton per metre square, ठीक है। This is the amount of the pressure applied, ठीक है। उसके बाद each side of the cube is shortened by 1%, ठीक है। अगर हर साइड को ना शॉर्टेंड बाय 1% है, इसका मतलब क्या है, साइड मतलब लेंथ, तो length is shortened by 1%, Length is shortened, length को छोटा कर दिया है तो length is shortened by how much percent sir? One percent, ठीक है। इसका मतलब फिर क्या हो जाएगा, देखो पता है अगर लेंथ को अपन ने छोटा कर दिया ना एक परसेंट से, तो कहानी ऐसी हो जाती है कि जो फाइनल लेंथ है वो कितना हो जाएगा, इनिशियल लेंथ और माइनस अपन ने कितना कर दिया सर, वन परसेंट से छोटा कर दिया, तो वन पर मतलब डिवाइड, सेंट मतलब सेंचुरी ऑफ इनिशियल लेंथ। आई पूरी बात समझ? तो final length is equals to कितना हो जाएगा, hundred L I minus one L I मतलब नाइनटी नाइन एल आई, तो ninety nine upon hundred L I हो जाएगा। तो length final length initial is equals to 99 upon नीचे क्या हो जाएगा सर, 100 हो जाएगा, ठीक है। क्या आप लोगों के दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर है सर? सुप्रीम तरह से क्लियर है। जब लेंथ को एक साइड से अपन ने शॉर्ट कर दिया, when the length is shortened by one percent then this is the case which goes on, ठीक है। अब उसके बाद क्या पूछा हुआ है यहाँ पे, find the volumetric strain and the bulk modulus of elasticity of the cube, ठीक है। आपको निकालना है what is the volumetric strain, ठीक है। तो अपन जरा एक ना बहुत ही इंपॉर्टेंट सी बात पे आपका फोकस यहाँ पे करवाते हैं। अगर आपको वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन निकालना है ना तो उसका बेसिक फॉर्मूला क्या होता है sir, change in volume upon original volume, ठीक है। वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन अगर आपको निकालना है ना तो सर इसका बेसिक फॉर्मूला क्या होता है, change in volume upon original volume, ठीक है। तो delta V upon V, what is the change in volume, final volume minus initial volume, what is the V sir, V is the initial volume, ठीक है। तो अब जो अपने पास वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन आ रहा है ना सर, वो वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन ये आ रहा है, final volume upon initial volume minus V I upon V I करेंगे तो क्या आ जाएगा सर, ये आ जाएगा सिर्फ और सिर्फ वन के बराबर। बोलो कोई दिक्कत है क्या? नहीं सर, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो delta V upon V is equals to what is V final, तो सर we final है अपने पास फाइनल लेंथ का cube, what is V initial sir, initial length का क्यूब माइनस कर देंगे वन को अपन, ठीक है। तो डेल्टा वी अपॉन we जब यहां पे निकाला जाएगा ना तो L final upon L initial का अपन कर देंगे क्यूब माइनस क्या हो जाएगा सर, वन। क्या आप लोगों के दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर है? यस सर, हमारे दिमाग में यहां तक की बात बहुत ही बेहतरीन तरह से आ चुकी है, ठीक है। ये अपने पास निकलना शुरू हो चुका है क्या, वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन, ये अपने पास निकलना शुरू हो चुका है क्या, वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन। बोलो कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है? Three two one ready go, super done and super clear हो चुका है सर, ठीक है। चलें ओके बढ़िया। अब जरा मेरी बात पे गौर करते हुए चलना, ये ना अपने पास अभी क्या आ गया, volumetric strain delta V by V क्या आ गया, L F length final length initial का क्यूब माइनस वन, ठीक है। अब जरा अपन चेक करते हैं कि L F upon L I क्या था सर, सर वो था 99 अपॉन हंड्रेड के बराबर, वो क्या था सर 99 अपॉन हंड्रेड के बराबर। तो volumetric strain delta V by V is equals to ये अपने पास कितना आ जाएगा सर, 99 बाई हंड्रेड का क्यूब चला दो माइनस वन कर देना, ठीक है। तो डेल्टा वी बाई we Is equals to, भाई यहाँ पे खेलना पड़ेगा बहुत ही शानदार तरह से। ये जो लिखा है ना 99 बाई 100, क्या मैं इसको ऐसे कर सकता हूँ? मैं इसको क्या 1 माइनस वन अपॉन हंड्रेड लिख सकता हूँ क्या? दो मिनट जरा ध्यान देना। यस सर, किया तो जा सकता है। 1 माइनस वन बाई हंड्रेड करेंगे ना तो भी वो 99 बाई हंड्रेड ही हो जाएगा, और माइनस वन यहाँ पे लिखा था उसको रहने देना। अब अपन अप्लाई करते हैं special property of binomial theorem. अब जैसे अपन अप्लाई करेंगे special property of binomial theorem, तो होता क्या है कि जो ये अपने पास पावर है ना वो उचक करके 1 माइनस ये यहाँ पे चिपक जाएगा, तीन बाई सौ हो जाएगा। बोलो हाँ कि ना? यस सर, ये वाला फंडा तो पूरा क्लियर है। तो 1 माइनस उचक के ये तीन बाई सौ हो जाएगा, और यहाँ पे अच्छा वो तो गया माइनस वन हो जाएगा। खोलो इसका ब्रैकेट तो वॉल्यूमेट्रिक, अ, जो स्ट्रेन है ना वो आ जाएगा माइनस का तीन बाई सौ, ठीक है। वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन कितना आ जाएगा सर? माइनस का तीन बाई सौ। पॉइंट्स में खेलने का मन करे तो वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन is minus का जीरो पॉइंट जीरो थ्री आ जाएगा, ठीक है। क्या आप लोगों के दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर है? सर पूरा क्लियर है। Now volumetric strain निकालना था तो निकाल दिया। ओके ओके ओके, यहां पर आपको जो वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन निकालना था, यहां पर आपको जो वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन निकालना था वो तो अपन ने निकाल दिया। अब क्या निकालना है sir? Bulk modulus of elasticity भी तो निकाल दीजिए, ठीक है। तो भाई बल्क मॉडुलस निकालने के लिए काम करेंगे। पहले काम करो तुम, सबसे पहले तुम उसका स्क्रीनशॉट लेना स्टार्ट करना यहाँ से, ठीक है। तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, इसको नोट करना, इसका स्क्रीनशॉट लेते हुए चलना। तो तुम स्क्रीनशॉट लेना स्टार्ट कर दो वहीं से। आया समझ की नहीं आया? आया समझ की नहीं आया? पक्की बात है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है सर, ठीक है। और उसके बाद ना फिर तुम यहाँ पे लो जहां पर अपना वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन तो आ चुका है, ठीक है। एटलीस्ट हमारा एक चीज तो आ चुका है वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन। जल्दी इसका स्क्रीनशॉट लेना, ठीक है। नोट कर लिया इसको। अब अपन निकाल लेते हैं इसका क्या, बल्क मॉड्यूलस, ठीक है। नाउ अब अपन इसका निकाल लेते हैं बल्क मॉड्यूलस। तो यार बल्क मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन। तो bulk modulus of of elasticity मतलब बेसिकली स्ट्रेस, तो स्ट्रेस is basically pressure, ठीक है। और स्ट्रेन क्या होता है, तो सर स्ट्रेन होता है वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन, ठीक है। स्ट्रेन क्या हो जाएगा सर, स्ट्रेन हो जाएगा वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन हो जाएगा, ठीक है। तो bulk modulus of elasticity is equal to pressure upon volumetric strain delta V upon V, ठीक है। तो जरा गौर करना, what is the pressure, तो प्रेशर है अपने पास में सर कितना, प्रेशर अपन निकाल चुके थे ना, गिवन था अपने को five ten to the power five, तो pressure was five ten to the power five, और ये अपने पास में जो अपने पास डेल्टा we upon we मतलब जो वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन आ चुका था वो था अपने पास कितना, three ten to the power minus two basically, ठीक है। तो three ten to the power minus two, तो three ten to the power minus two वो ऊपर गया ten to the power plus two हो जाएगा। जैसा आप इसको फर्दर सॉल्व करेंगे ना आपका अप्रॉक्सीमेटली आंसर आएगा one point six seven ten to the power अपने पास कितना हो जाएगा सेवन, ठीक है। और बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी का जो यूनिट होता है वो तो स्ट्रेस मतलब प्रेशर से ही मैच करता है, तो चाहो तो पास्कल बोल दो, चाहो तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर बोल दो, it's one and the same thing. आपका bulk modulus of elasticity आपका बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी का भी आंसर आ चुका है, आपका वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन का भी आंसर आ चुका है। जल्दी आप दोनों का स्क्रीनशॉट लेंगे, उसके बाद फिर आपको अपन कहानी के सवाल के अगले भाग पे लेके चलते हैं, अगले सवाल पे लेके चलते हैं। ये वाला फंडा पूरा क्लियर है? Three two one ready go, super done and super clear है सर, ठीक है, निपटाया जाए। ओके सर बढ़िया, ये question number two is all done for you. अब देख लो भैया question number three, a sphere contracts in volume by 0.02 percentage. मतलब मैं इसको ऐसे कर सकता हूं कि delta V upon V is minus contract हो रहा है इसलिए तो 0.02 परसेंट, तो पर मतलब डिवाइड, सेंट मतलब क्या होता है सेंचुरी। तो इस लाइन को देख करके मैंने मैंने मैथमेटिक्स में ये वाला एक्सप्रेशन जो है वो डेवलप कर लिया कि वॉल्यूम कॉन्ट्रैक्ट्स बाय this, तो ये रहेगा, ठीक है, when taken to a bottom of a sea of two kilometre depth, ठीक है। अब जरा गौर करना, अगर मान ले कि अपने पास ना एक बहुत बड़ी वाटर बॉडी है, ठीक है, और वाटर बॉडी के अंदर एक पॉइंट पर अपन प्रेशर निकालना चाह रहे हैं, ठीक है, मान लेते हैं फॉर एग्जाम्पल मैंने बोला कि यार मेरा जो कंसर्न पॉइंट है ना वो ये है मेरा कंसर्न्ड पॉइंट, ठीक है, और मैं इस वाले कंसर्न्ड पॉइंट पे जो है ना प्रेशर निकालना चाहता हूं, मैं इस वाले कंसर्न्ड पॉइंट पर जो है ना प्रेशर निकालना चाहता हूं। तो पहली बात इसकी डेप्थ किसके बराबर है, इसकी डेप्थ है सर एच के बराबर, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसकी डेंसिटी क्या है, रो के बराबर। तो जो प्रेशर लगेगा ना इस वाले पॉइंट पे, प्रेशर एट डेप्थ, जो प्रेशर लगेगा ना उस वाले पॉइंट पे, वो प्रेशर का फॉर्मूला हो जाता है एच मतलब जो कि डेप्थ है, रो मतलब डेंसिटी, और जी का मतलब क्या होता है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ठीक है। तो ये गिवन डेटा था। Find the value of bulk modulus of the material of the sphere, density of the sea water is given as 1 gram per centimetre cube और जी की वैल्यू है 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। एक बार सेल्फ ट्राई कर लो, बन गया तो बहुत जबरदस्त, असली नाम के साथ आंसर देते हुए चलना, अगर नहीं आया तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मैं सॉल्व करूंगा, सीखने को मिलेगा, लेकिन सेल्फ ट्राई तो बनता है यार, जल्दी करना प्लीज। चलें फिर आगे बढ़ें। ओके सर, इसमें आगे बढ़ा जाएगा अब, ठीक है। अब जरा गौर करते हुए चलना, तो जो जो गिवन डेटा है उसको अपन लिखते हुए चलते हैं। तो स्फीयर कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है तो डेल्टा we by we, ठीक है, delta V by V contraction था तो नेगेटिव 0.02% पर मतलब डिवाइड, सेंट मतलब सेंचुरी, ठीक है। This is all about delta V by V. अब उसके बाद ना क्या मैं इसको हल्का सॉल्व आउट कर लूँ क्या इसको? यस सर, सॉल्व आउट कर लेना चाहिए, आसान रहेगा, ठीक है। तो अपने पास क्या है, माइनस जीरो पॉइंट जीरो टू, दस की पावर लपेटे में कितना है, माइनस का टू आ जाएगा, ठीक है। तो डेल्टा we by we जो है ना वो माइनस का एक दो, तो मतलब दो दस की पावर फिर माइनस चार हो जाएगा। This becomes your volumetric strain, ठीक है, this becomes your what, volumetric strain बन जाएगा ये। अब आगे क्या गिवन है, तो when taken to a bottom of a sea two kilometre depth यार, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे जो डेप्थ है ना उसको अपन एच लिख रहे हैं फिलहाल, तो that is two kilometre, तो टू किलो मतलब, मतलब किलो मतलब दस की पावर तीन, तो अपने पास ये डेप्थ आ गया। उसके बाद डेंसिटी जो है ना, डेंसिटी गिवन है अपने को कितनी, वन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। अब जरा गौर करना, डेंसिटी तो दे दी है वन जी बाई सी सी, तो जी बाई सी सी का मतलब, सीसी का मतलब क्या होता है, सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, मेरी बात समझना अच्छे से, सीसी का मतलब क्या होता है, सेंटीमीटर क्यूब। तो पहली बात तो मैं चाहता हूं कि मैं इसे किलोग्राम में लिखूं, ठीक है। तो किलोग्राम में करने के लिए अगर मैंने के लगा दिया, तो उसको मैनेज करने के लिए दस की पावर माइनस तीन भी मुझे ही लगाना पड़ेगा, इसमें कोई अपनी हेल्प नहीं करता है, ठीक है। तो अगर मैंने अपने हिसाब से के लिख दिया मतलब क्या ten to the power three लिख दिया है, तो उसको बैलेंस करने के लिए दस की पावर माइनस तीन भी मुझे ही लिखना पड़ेगा। सीसी का मतलब क्या होगा सर, सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। सीसी का मतलब क्या हो जाएगा सर, सेंटीमीटर का क्यूब हो जाएगा। तो जो डेंसिटी बचेगी ना अपने पास में, वो अपने पास कितना आ जाएगा, दस की पावर माइनस तीन, ऊपर चल रहा है के जी, उसके बाद यहाँ पे सेंटी का क्यूब अलग हो जाएगा, मीटर का क्यूब अलग हो जाएगा। सेंटी मतलब दस की पावर माइनस दो, दस की पावर माइनस दो का अपन क्यूब करेंगे, दस की पावर माइनस छह आ जाएगा, और नीचे कितना आ जाएगा सर, मीटर क्यूब, ठीक है। तो देयरफॉर अब जो डेंसिटी बचेगी, देयरफॉर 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 अब जो डेंसिटी बचेगी वो बचेगी दस की पावर तीन किलोग्राम पर मीटर क्यूब। क्या तुमको ये वाली बात समझ में आ गई अच्छे से? यस सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो चुका है। अब अपन एक काम करते हैं, पहले अपन यहाँ पे अपन नॉर्मल स्ट्रेस निकालते हैं, ठीक है। तो जब आपको स्ट्रेस निकालना होता है तो stress is basically what, pressure, ठीक है। अगर आपको स्ट्रेस निकालना है ना तो स्ट्रेस बेसिकली क्या है सर, प्रेशर है, ठीक है। और प्रेशर का जो फॉर्मूला होता है वो होता है एच रो जी के बराबर। क्या फॉर्मूला होगा इसका सर, एच रो जी के बराबर। तो P is equal to H कितना है अपने पास में, एच है अपने पास दो दस की पावर तीन, ठीक है। उसके बाद रो अपने पास में कितना है सर, रो भी अपने पास में दस की पावर तीन है। उसके बाद जी कितना है sir, acceleration due to gravity approximately ten पकड़ लो, तो दो दस की पावर सात हो गया, दो दस की पावर सात हो गया पास्कल, ठीक है, या फिर newton per metre square, it's one the same thing only, ठीक है। नाउ अब आपको समझना है what is the bulk modulus. तो बल्क मॉड्यूलस निकालने का जो फॉर्मूला होता है ना, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन, ठीक है, डेल्टा we over we. अब जरा गौर करना अच्छे से, तो B is equal to minus, अच्छा P कितना आ चुका है, दो दस की पावर सात, ठीक है। उसके बाद what is the volumetric strain, sir volumetric strain is minus two दस की पावर माइनस माइनस चार, माइनस टू दस की पावर माइनस चार। इसको अपन सॉल्व आउट करेंगे ना भाई साहब, तो ये कट पिट जाएगा, सब कुछ कट पिट जाएगा, दस की पावर ग्यारह बचेगा, तो दस की पावर ग्यारह newton per metre square, this is going to be the bulk modulus of elasticity, ठीक है। न्यूटन पर पर मीटर स्क्वायर, दो इंटू दस की पावर ग्यारह न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। जल्दी बताओ कि आप लोगों के दिमाग में यहां तक का फंडा शानदार तरह से क्लियर हो चुका है। दो तो कट चुका है, दस की पावर ग्यारह न्यूटन पर मीटर स्क्वायर निपट गया। चलो Elastic potential energy, डेंसिटी भी करवा चुका हूं, energy भी करवा चुका हूं, poissons ratio भी हो चुका है। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर फोर के ऊपर। Calculate the increase in the energy of a brass bar of length 0.4 meter and cross sectional area 1 centimeter square when compressed with a load of 4 kilogram weight, ठीक है। तो पहली बात समझ जाओ, 4 किलोग्राम वेट मतलब 4 kgf होता है, ठीक है। 4 किलोग्राम वेट का मतलब क्या होगा, 4 kgf, और 1 kgf जो होता है ना वो वो होता है 9.8 न्यूटन के बराबर, अप्रोक्सीमेटली आप इसको 10 न्यूटन पकड़ सकते हो, ठीक है। तो कोई पूछे 1 किलोग्राम वेट क्या है तो 1 kgf के बराबर है 9.8 न्यूटन या फिर अप्रोक्सीमेटली 10 न्यूटन। तो 4 किलोग्राम वेट अगर निकालना है ना, यहाँ पे जी की वैल्यू 10 लेने को बोला हुआ है, तो फिर अपने पास कितना हो जाएगा सर ये 40 न्यूटन का, ठीक है।
आ, उसके बाद यंग्स मॉडुलस भी गिवन है और जी की वैल्यू भी गिवन है। एक बार जरा सेल्फ ट्राई कर लो और देख लो तुम्हें क्या समझ में आता है। बन गया तो बहुत बढ़िया, नहीं बनेगा तो फिर मुझे बताना, अपन सॉल्व आउट करते हैं, लेकिन सेल्फ ट्राई तो बनता है। जल्दी करना प्लीज एक बार। चलें फिर बढ़े कहानी में आगे। यस सर, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो जो गिवन है ना उसको अपन नोट करते हुए चलते हैं तरीके से। तो calculate the increase in the energy, ठीक है, okay, of a brass bar of length कितना है, 0.4 मीटर है। तो लेंथ अपन ले लेते हैं इसका एज 0.4 मीटर, बहुत बढ़िया हो गया सर। उसके बाद क्या आया था कि and cross sectional area of one centimetre square. तो क्रॉस सेक्शनल एरिया जो है ना भाई वो वन, उसके बाद सेंटी का स्क्वायर मतलब माइनस चार, उसके बाद फिर मीटर का स्क्वायर। तो मतलब एरिया क्या हो जाएगा अपने पास में वन सेंटीमीटर स्क्वायर मतलब दस की पावर माइनस का चार मीटर स्क्वायर। ये अपने पास एरिया था, ये अपने पास में लेंथ था। उसके बाद में क्या हो रहा है, when compressed with a load of four kilogram weight, इसका मतलब जो लोड है, जो फोर्स है ना, वो है फोर किलोग्राम वेट का, मतलब फोर्टी न्यूटन हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा सर, फोर्टी न्यूटन हो जाएगा। Along its length. Young's modulus given है टेन टू दी पावर ग्यारह के बराबर, तो y की वैल्यू कितनी गिवन है सर, दस की पावर ग्यारह न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। Y की वैल्यू कितनी गिवन है सर, दस की पावर ग्यारह न्यूटन पर मीटर स्क्वायर के बराबर। एंड g की वैल्यू कितनी है सर, दस मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो यहाँ पे g मतलब एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू कितनी है सर, दस मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। अब क्या पूछा हुआ था, calculate the increase in the energy, calculate the increase in the energy. अब मेरी बात आप जरा सुनते हुए चलेंगे अच्छे से। पोटेंशियल, elastic potential energy जो था ना वो था एवरेज फोर्स मतलब एफ बाई टू इंटू कितना था, डेल्टा एल था। पूरे कारनामे में हमारे पास कहीं डेल्टा एल तो है ही नहीं, ठीक है। तो अपन एक काम करते हैं, पहले अपन डेल्टा एल निकालते हैं। पहले अपन क्या करते हैं सर, पहले अपन फोकस करते हैं डेल्टा एल को निकालने के ऊपर। तो ज़रा गौर करना, यंग्स मॉडुलस इज बेसिकली क्या हो जाएगा सर, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन हो जाएगा। तो स्ट्रेस क्या होता है, स्ट्रेस होता है force acting per unit area, और स्ट्रेन क्या हो जाएगा, चेंज इन लेंथ अपॉन क्या हो जाएगा सर, ओरिजिनल लेंथ हो जाएगा, ठीक है। तो देयरफॉर डेल्टा एल अपने पास में क्या हो जाएगा, एफ एल अपॉन, देखो डेल्टा एल निकालना था ना, तो F L upon A Y, F L upon A Y. आया समझ के नहीं आ गया पक्का। अब इस डेल्टा एल को ना अपन भर देते हैं इनटू फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है। तो जैसे अपन इस डेल्टा एल को ना अपन पुट कर देंगे ना इनटू फर्स्ट इक्वेशन, तो हमारे पास में क्या चीज डेवलप होने वाली है, जरा इस बारे में फोकस करते हुए चलना। तो elastic potential energy is equal to क्या हो जाएगा सर, एफ बाई टू, उसके बाद डेल्टा एल अपने पास में क्या हो जाएगा सर, डेल्टा एल हो जाएगा अपने पास में क्या, F L upon A Y, ठीक है। तो F by two delta L क्या हो जाएगा, F L upon A Y हो जाएगा। तो U is equals to F कितना है अपने पास में, F है अपने पास में चालीस, तो चालीस बाई दो करेंगे तो कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा।
एफ अपने पास कितना है, 40 है, 40 बाई 2 करेंगे तो क्या हो जाएगा, 20 हो जाएगा। उसके बाद एफ कितना था अपने पास में, तो सर एफ वॉज बेसिकली, अच्छा एफ ये तो हो ही चुका ना, अरे तो एक काम करते हैं ना फिर अपन इसको 40 क्यों करा फिर अपन ने इसको, एफ का स्क्वायर हो जाएगा ऊपर, एफ कितना अपने पास में 40, 40 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 1600, ठीक है, अपॉन नीचे 2। उसके बाद एल कितना है अपने पास में सर, एल वॉज बेसिकली 0.4, मतलब 4 10 टू the power minus one, ठीक है। उसके बाद ए इंटू वाई कर देते हैं, ए कितना अपने पास में 10 की पावर माइनस चार, दस की पावर माइनस चार इंटू वाई कर दो, वाई कितना अपने पास में 10 की पावर प्लस का 11, 10 की पावर प्लस का 11, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं सर, पूरा फंडा क्लियर है, ठीक है। अब एक काम करते हैं, 32 यहाँ यहाँ कटेगा तो अपने पास कितना हो जाएगा, 2 से काटा तो 16 इंटू दो करेंगे तो 32, तो 3200 हो जाएगा, 16 इंटू दो करेंगे तो 32 और 3200 हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, 16 इंटू दो बत्तीस, बत्तीस सौ हो गया। अब पावर खेल लो भाई, 10 की पावर 11 माइनस चार करेंगे तो 10 की पावर अपने पास कितना बचेगा, 7 बचेगा, 7 को ऊपर ले जाओ और माइनस वन पहले से था तो माइनस एट हो जाएगा। क्या आप लोगों के दिमाग में ये वाला फंडा शानदार जानदार तरह से क्लियर है? ठीक है सर, तो अपने पास में यू कितना होने वाला है फिर इवेंचुअली 32 और 10 की पावर माइनस छः जूल्स के बराबर की कहानी पहुंच जाएगी। क्या आप लोगों के दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो चुका है? 32, 32 और 10 टू the power 6 है, 32 10 टू the power क्या है सर, माइनस सिक्स है, ठीक है। अगर मैं चाहूँ तो पॉइंट को मैं एक दफा पीछे खींच सकता हूँ, तो कई जगह पे आपको आंसर जो है ना वो 3.2 10 to the power minus five joules के टर्म्स में भी नजर आ सकता है, ठीक है। Thirty two, sorry, three point two ten to the power minus five joules के टर्म्स में भी नजर आ सकता है। This is the final answer, ठीक है। अब जल्दी से आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और फिर खत्म होता है ये लेक्चर। जल्दी करना please, 3 2 1 ready go, super done and super clear. Yes sir, ये वाला फंडा अपना हो चुका है पूरा डन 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 डन, और ये था अपने पास में गिवन क्वेश्चन। तो चलिए इसी के साथ खत्म करते हैं इस पूरे लेक्चर को। उम्मीद करता हूं कि आपको हर एक सवाल, हर एक कॉन्सेप्ट, हर एक डेरिवेशन बहुत ही शानदार तरह से समझ में आ गया होगा। अगर आपको लगता है कि इस वीडियो ने आपकी हेल्प करी है तो बनता ये है कि आप इस वीडियो को लाइक करेंगे और इस वीडियो को फैला देंगे अपने सारे मित्रमंडल में। सबको मालूम चल जाना चाहिए कि Magnet Brains के चैनल पर प्लेलिस्ट में physics में क्या-क्या शानदार चीजें ऐड हो चुकी हैं और क्या जबरदस्त चीजें आप तक और भी जल्द से जल्द पहुंचने वाली हैं। अगर आपका कोई भी फीडबैक है या सजेशन है, तारीफ है या बुराइयां हैं या जो कुछ भी है, तो बड़े प्यार भरे शब्दों में अपनी सारी बातें आप मुझ तक पहुंचा सकते हैं यूजिंग the comment section. मैं और मेरी पूरी टीम सुपर एक्टिव रहती है, हम लोग बाकायदा चेक करते हैं कि क्या-क्या कमेंट्स आए हैं, because आपके ही फीडबैक पे काम करके वीडियोस की जो क्वालिटी है वो इस टॉप नॉच लेवल तक पहुंचती है और फिर आप तक डिलीवर हो पाती है, ठीक है। इसी के साथ खत्म करेंगे इस पूरे वीडियो को। और जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि मैग्नेट ब्रेन जो प्रोवाइड करता है वो English medium as well as Hindi medium वाली classes with entire full complete syllabus coverage, CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board और वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। इसके अलावा अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप Magnet Brains के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के विजिट कर सकते हैं। Thank you so much.